वो जो चैंपियन वाली टमाटी ट्रॉफी है, वो ट्रॉफी के हकदार कौन होंगे, वो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन उनके लिए यहाँ पे जी जान लगानी पड़ेगी। देखते हैं कि वो चमचमाती ट्रॉफी कौन ले जाता है, ध्रुवांश इलेवन या महाकाल इलेवन, वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन उसी बीच यहाँ पे YouTube live Bhavesh भाई पटेल अमदरा, जो PR SPORTS LIVE के नाम से जाने जाते हैं, काफी उम्दा यहाँ पे आयोजन YouTube का, और वो YouTube का जो जो प्रेक्षक देख रहे हैं, जो यहाँ पे क्लियरिटी के साथ उनका जो प्रसारण हो रहा है वो भावेश भाई के द्वारा हो रहा है आमदरा। अगर आप भी YouTube live या कोई भी इवेंट करवाना चाहते हैं तो भावेश भाई का संपर्क कर सकते हैं। अगर भावेश भाई से संपर्क नहीं हो सकता है तो हमारे साथ भी आप संपर्क करके उनका संपर्क कर सकते हैं। तो YouTube live PR sports और कैमरामैन की भूमिका निभा रहे हैं उमेश पटेल। काफी बढ़िया उन्होंने तीन दिन तक जो YouTube live हमने देखा है उसमें कैमरामैन की भूमिका निभाई, तो उनका भी आयोजक की ओर से शुक्रिया अदा करते हैं। स्कोरर की अगर बात की जाए तो ऑनलाइन स्कोरर है हमारे मीत पटेल। मेरे ख्याल से जहां भी भावेश भाई YouTube live चलते हैं और उसके साथ छाए की तरह मीत पटेल भी साथ में चलते हैं। तो YouTube live online scorer है मीत पटेल और हमारे ऑफलाइन स्कोरर जो कि हमारे मित्र किस पटेल, जिन्होंने पूरी टूर्नामेंट में काफी बढ़िया यहाँ पे ऑफलाइन स्कोरिंग किया है। तो दोनों स्कोरर का भी हम आयोजक की ओर से तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और आभार भी प्रकट करते हैं। और यहाँ पे जो पिच है, बढ़िया पिच जो हमने पूरी मैच में, पूरी टीम में और साथ में पूरी टूर्नामेंट में देखा कि काफी बढ़िया खेली है और सबको बहुत ही बढ़िया सहयोग मिला है। रेडी? ओके। और हमारे एम्पायर की भूमिका है में है जयदीप रावल और कुणाल सर, तो उनके यहाँ उनके द्वारा हमें ये मेगा फाइनल का स्टार्ट होने का सिग्नल मिल चुका है। तो let's start. तो यहाँ पे फाइनल खेलने के लिए दोनों ही टीम में काफी बढ़िया उत्साह और प्रेक्षक उनसे ज्यादा उत्साहित है ये रोमांचक भरा फाइनल देखने के लिए। तो फाइनल देखने के लिए हो जाओ तैयार। और यहाँ पे पहली ओवर की पहली गेंद फेंकने के लिए गेंदबाज कमलेश तैयार और उसे खेलने के लिए तैयार है मोनाक और ऋत्विक, जो कि प्रारंभिक बल्लेबाज के रूप में आए हैं। स्ट्राइकर पे है ऋत्विक और उनका साथ निभाने के लिए आए हैं नॉन स्ट्राइक पे मोनाक। फील्डिंग में थोड़ी सी यहाँ पे जो सजावट हो रही है वो सजावट कर रहे हैं अमित, कप्तान के साथ पूरा सहयोग करते हुए, क्योंकि काफी पुराने खिलाड़ी है, अनुभवी खिलाड़ी है, तो जानते हैं कि किस प्रकार की गेंदबाजी हो रही है और ये जो गोलवाड़ का जो ग्राउंड है उस पर किस प्रकार की बल्लेबाजी होती है वो भली भांति सभी जानते हैं और इसी प्रकार करते हुए।
આઈપીએલમાં મેન ઓફ the series થયેલા અગાડી સિઝન.
हम्म। और पहली गेंद पे बैट का बाहरी किनारा, लेकिन कीपर की पहुंच से बाहर एक रन जरूर चुराने में कामयाब रहे। तो इस प्रकार ऋत्विक ने अपना और अपनी टीम का खाता खोलते हुए एक रन से अपना और अपनी टीम का खाता खोला। तो यहाँ पे ध्रुवांश इलेवन का खाता खुल चुका है और ये मेगा फाइनल का जो आगाज हो चुका है, अब अंजाम क्या होगा वो आने वाला वक्त बताएगा। उसके लिए करना पड़ेगा थोड़ा सा इंतजार और देखना पड़ेगा कि वो चमचमाती चैंपियन की ट्रॉफी किसके हाथ में जाएगी, ध्रुवांश इलेवन के हाथ में जाएगी या महाकाल इलेवन के हाथ में, वो आने वाला वक्त बताएगा। उसके लिए करना पड़ेगा थोड़ा सा इंतजार। हमारे महेश भाई जो कि पुराने खिलाड़ी, काफी अच्छी गेंदबाजी की, लेकिन हार्ड लक सेमीफाइनल से फाइनल में जगह नहीं बना पाए, लेकिन काफी अच्छी cricket खेली मोरिया इलेवन भी। लीग मैच में चार मैच जीत के वो आई थी और यहाँ पे उसी बीच गेंद की अगली गेंद और यहाँ पे गेंद हवा में जरूर पहुंची थी। मोना के द्वारा काफी अच्छा शॉट, दो रन से नहीं रोक पाएंगे। इस दो रन के साथ अब स्कोरबोर्ड पे स्कोर लग चुका है तीन रन। गेंद हवा में जरूर थी लेकिन फील्डर की पहुंच से बाहर। पहली गेंद में भी बैट का हल्का सा बाहरी किनारा लगा था लेकिन कीपर की पहुंच से बाहर था। इस बार भी दूसरी गेंद में भी गेंद हवा में चली गई थी लेकिन फील्डर की पहुंच से बाहर थी और नतीजा काफी बढ़िया गेंद, टप्पा खाने के बाद हल्की सी बाहर रही, थोड़ी सी दिशा से भटके और हमारे एम्पायर काफी चौकन्ने कुणाल पटेल और उन्होंने वो शाहरुख वाली पोस्ट देते हुए वाइड करा दी और वाइड के साथ अतिरिक्त रन के साथ एक स्कोर में और एक रन का इजाफा हो जाएगा और इस एक रन की बढ़ोतरी के साथ स्कोर बढ़ चुका है चार। तो धीरे धीरे यहाँ पे FIINAL MATCH का रोमांच बढ़ता हुआ और आगे उसी बीच काफी बढ़िया शॉट, काफी बढ़िया, और यहाँ पे फील्डर थोड़े से फिसले और नतीजा जहां पे एक रन होना चाहिए था वहां पे चार रन चुरा लिए।
તમારું કરો. માર સ્લો થઈ ગયેલો ભાઈ. જો ને આ.
फील्डर के रूप में थे जेडी। नाइट अगर मैच होती है तो आपको संभल के दौड़ना चाहिए, क्योंकि ग्रास पे थोड़ी सी हल्की सी बूंदाबांदी भी हुई होती है और इसी वजह से जो ड्यू होती है और वो ड्यू के कारण आप स्लिप हो सकते हैं, चोटिल हो सकते हैं, तो आपको संभल के उस तरह उसे जहन में रख के खेलना पड़ेगा, फील्डिंग करनी पड़ेगी। अगर आप जल्दबाजी करेंगे तो निश्चित रूप से आप गिर सकते हैं, चोटिल हो सकते हैं। काफी बढ़िया गेंद, हल्के हाथों से सीधे बल्ले से खेला हुआ शॉट। मिड ऑफ के फील्डर जब तक फील्ड करे एक रन चुरा लिया। इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ अब जा पहुंचा है नौ रन पे। तो अब ये पहली ओवर का खेल जारी है और जो ये आठ ओवर का मैच है तो यहाँ पे दो ओवर फील्ड रिस्ट्रिक्शन रहेगा, यानी दो ही खिलाड़ी तीस गज के दायरे के बाहर रह सकते हैं और दोनों ही खिलाड़ी को लेग साइड पे तैनात कर दिया गया है। काफी बढ़िया गेंद, अच्छी फील्डिंग वहां पे एक ही रन से संतोष करना पड़ेगा। मेरे ख्याल से निश्चित रूप से अपनी टीम के लिए तीन रन जरूर बैठा है, लेकिन लेग साइड पे थोड़ा सा बाहर और एम्पायर का इशारा वाइड, तो अतिरिक्त रन यहाँ पे दो मिलेंगे। इस दो रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जहां पहुंचेगा ग्यारह। काफी बढ़िया शॉट, दो फील्डर के बीच में खेला हुआ शॉट, अमित के पास यहाँ पे उसके रोकने का मौका नहीं और नतीजा चार रन और इस चार रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जहां पहुंचा है पंद्रह रन। तो ये पहली ओवर का खेल जारी है और स्कोर बोर्ड पे स्कोर लग चुका है पंद्रह रन। तो काफी अच्छी शुरुआत कही जाएगी ध्रुवांश इलेवन की ओर से। मोनाक जो कि चार गेंदों में ग्यारह रन पे अभी भी खेल रहे हैं और जो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर है उसकी लीडर बोर्ड में वो पहले पायदान पे बने हुए हैं और हल्की सी मिसफील्ड, दो रन चुराने में कामयाब। जहां एक रन होना चाहिए था वहां पे हल्की सी मिसफील्ड की वजह से ओवर हो चुकी है। एक ओवर की समाप्ति हो चुकी है और एक ओवर की समाप्ति पे स्कोर हुआ है सत्रह रन।
सत्रह इज़ खतरा।
यहाँ पे अनिल सर भी पहुंच चुके हैं। अनिल सर का आयोजक की ओर से हार्दिक स्वागत करते हैं। जो यहाँ पे ये पिच बनाई गई है उसमें उनका काफी अहम योगदान रहा है और, और उसके साथ अल्पेश, हितेन, जितेश, प्रीत, व्रज वैष्णव, क्रिस और अमित, जिन्होंने पिच बनाने में काफी अहम भूमिका निभाई है। तो काफी बढ़िया यहाँ पे ये जो ये विकेट है वो तैयार करने में उनका बहुत ही बड़ा योगदान रहा है। एम्पायर से विनती है कि थोड़ा मैच जल्द से जल्द आगे बढ़ाए, क्योंकि ये मेगा फाइनल है और हमें अपने जो टाइम आउट में जो मैच खेला जा रहा है उसको अपने समय में पूरा करना है। नौ चालीस हो चुकी है, तो ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी करे, ऐसी हमारी नम्र गुजारिश है। तो अब दूसरी ओर की जिम्मेदारी काफ़ी अनुभवी गेंदबाज अमित को दी गई है। अमित का इस टूर्नामेंट में काफ़ी अहम योगदान रहा है, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी की है और फाइनल में पहुंचाने में उनका भी बढ़िया सहयोग रहा है।
પાંચસો એક કેવલ
काफी बढ़िया शॉट यहाँ पे। अगर यहाँ अमित, ये जो मेगा फाइनल चल रहा है तो यहाँ पे इनाम की भी यहाँ पे घोषणा हो चुकी है। अमित अगर रूटी के विकेट लेते हैं तो विवेक की ओर विवेक और केवल की ओर से 501 रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। तो धीरे धीरे यहाँ पे बारी बारी इनाम की भी घोषणा हो रही है। रुटवी की अगर विकेट लेते हैं अमित तो 501 रुपए का नकद पुरस्कार विवेक और केवल की ओर से दिया जाएगा।
કેવલ.
तो दूसरी ओर का ये खेल जारी है। दूसरी ओर की गेंद, दूसरी गेंद यहाँ पे फेंकने के लिए अमित तैयार और उसका सामना करेंगे मोनाक। और इस बार गेंद हवा में और फील्डर ने कोई गलती नहीं की तो मोनाक यहाँ पे आउट होकर वापस पेविलियन में।
બોલું છે કે નહીં કટ કર્યા કરવું પડે એમ. હેલો. હા. હેડ્રિક ના પાંચસો. ઋત્વિક વાળું? હારું હારું. એમ અમિત વિકેટ લઈને સો રૂપિયા હવે ને હેડ્રિક લઈ તો?
કેવલ વિવેકને કેવલ તરફ
હા હેડ્રિક લઈ તો કેટલા?
मोनाक आउट होकर वापस पवेलियन में पहुँच चुके हैं। उन्होंने छह गेंदों में तेरह रनों का महत्वपूर्ण योगदान दिया है, लेकिन मोनाक ऐसे खिलाड़ी है जो आखिरी तक खेलते तो ध्रुवांश इलेवन के लिए काफी अच्छा होता, लेकिन अपने शॉट से काफी नाखुश क्योंकि आउट होकर वापस पहुँच चुके हैं और उनका स्थान लेने के लिए अब पहुँच चुके हैं। मोनाक के आउट होने के बाद उनका स्थान लेने के पहुँच चुके हैं पथिक।
हाँ। जो हैट्रिक पे पाँच सौ एक ने विकेट पे हर।
अगर अमित इसके बाद अगर कोई विकेट चटकाते हैं तो केवल और विवेक की ओर से सौ रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा और हैट्रिक चटकाते हैं तो पांच सौ एक रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा।
केवल और
तो, तो यहाँ पे इनामों की बौछार होनी चालू हो चुकी है और वहां पे पथिक स्ट्राइक पे पहुँच चुके हैं। मोनाक के आउट होने के बाद अब पूरी ज़िम्मेदारी ऋत्विक के ऊपर। ऋत्विक ने अपनी टीम के लिए अहम योगदान दिया है, लेकिन अब देखना पड़ेगा कि यहाँ से वो किस प्रकार की पारी खेलते हैं। मोनाक जो कि आक्रामक रूप से खेल रहे थे, छह गेंदों में तेरह रन बनाए थे, लेकिन आखिरी में आउट होकर वापस पहले और उसी बीच यहाँ पे काफी बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट, दो रन से नहीं रोक पाएँगे। दो रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुँचा है बीस रन एक विकेट के नुकसान पे। तो मैं पहले ही बता चुका हूँ कि अमित जो कि काफी अच्छे मंजे हुए गेंदबाज है, अब तक तीन गेंद फेंक चुके हैं और महेश तीन रन दिए हैं और फील्ड रिस्ट्रिक्शन में इस प्रकार की गेंदबाजी करना इतना आसान नहीं है, लेकिन मंजे हुए गेंदबाज है और उनका सामना कर रहे हैं पथिक जो कि पहली गेंद पे दो रन बना के अभी भी क्रीज पे मौजूद। और इस बार काफी बढ़िया शॉट, स्ट्रेट ड्राइव खेला हुआ शॉट और फील्डर के पास उसे रोकने का कोई मौका नहीं और नतीजा चार रन। प्रतीक जो कि मोनाक के आउट के होने के बाद स्ट्राइक पे आए हैं और उन्होंने भी अपना इरादा जता दिया है कि कुछ भी हो जाए लेकिन आक्रामक रूप से खेलना है और ये फील्ड रिस्ट्रिक्शन का जो लाभ है लेना है। और उसी बीच यहाँ पे गेंद थोड़ी सी दिशा से भटके गए अमित और नतीजा हमारे एम्पायर कुणाल सर का व्हाइट का इशारा और इस व्हाइट के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुँचा है पच्चीस रन। तो यहाँ पे मैं जरूर कहना चाहूँगा कि जो फील्ड रिस्ट्रिक्शन का जो ओवर होता है उसका पूरा लाभ यहाँ पे दोनों बल्लेबाज यहाँ पे उठाते हुए।
और इसी बार पूरी तरह से दिशा से भटके, लेग स्टंप से काफी बाहर, एम्पायर ने कोई यहाँ पे गड़बड़ी नहीं की और नतीजा वाइड, और वाइड के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 26 रन एक विकेट के नुकसान पे। तो थोड़ी सी दिशा से जरूर भटके हैं अमित।
હેલો એટલે કોનું કોનું? આ પેલું આપણે પાઉંભાજી વાળું?
ये मेगा फाइनल का मुकाबला चल रहा है और मेगा फाइनल खेला जा रहा है ध्रुवांश इलेवन और महाकाल इलेवन के बीच में।
હા અચ્છા. હા અચ્છા.
फिर से लेग साइड पे काफी बाहर और एम्पायर का इशारा वाइड और अतिरिक्त रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचेगा अब 27। पप्पू काफी बढ़िया शॉट, गली की दिशा में खेला हुआ शॉट, एक रन से जरूर यहाँ पे आगे ही जाना चाहेंगे और स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है अब 27। Golwad champions league season 2 का ये मेगा फाइनल चल रहा है। काफी बढ़िया यहाँ पे आयोजन किया गया है नेहल पटेल, जયેશ पटेल, प्रीतेश पटेल और हितेश वैष्णव के द्वारा।
સત્તાવીસ.
डे नाइट टूर्नामेंट 10 टीमें यहाँ पे हिस्सा ले चुकी है और यहाँ पे 2 टीम फाइनल में जाने में कामयाब रहे, ध्रुवांश और महाकाल।
અઠ્ઠાવીસ ભાઈ. અઠ્ઠાવીસ અઠ્ઠાવીસ.
ये दूसरी ओवर का खेल जारी है, दूसरी ओवर की आखिरी गेंद बाकी है और स्कोर हुआ है 28 रन एक विकेट के नुकसान पे, जो कि बहुत बड़ा झटका था मोनाक के रूप में। इस बार फिर से काफी बढ़िया शॉट, फाइन की फाइन लेग दिशा में खेला हुआ शॉट और नतीजा 4 रन और इस 4 रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ अब जा पहुंचा है 32 रन।
સોળ આવ્યા. આમાં પંદર આવ્યા, પેલામાં સોળ આવલા. સોળ ની સત્તર આવલા તો બત્રીસ થાય. સોળ દુ બત્રીસ એટલે બરાબર.
थैंक यू डीजे। काफी बढ़िया यहाँ पे स्टार्ट मिल चुका है। फील्ड रिस्ट्रिक्शन जरूर खुल चुका है, लेकिन फील्ड रिस्ट्रिक्शन का पूरा लाभ यहाँ पे ध्रुवांश इलेवन के बल्लेबाजों ने उठाया है और 2 ओवर में स्कोर को पहुंचा दिया है 32 रन एक विकेट के नुकसान पे, यानी कि 16 की औसत से रन बन रहे हैं और 16 की औसत से रन बनाना इतना इस पिच पे आसान नहीं है, लेकिन फिर भी काफी अच्छा स्टार्ट दिया गया है। मोनाक आउट जरूर हो चुके हैं, लेकिन उन्होंने काफी बढ़िया स्टार्ट दिया था और उस स्टार्ट को आगे बढ़ा रहे हैं ऋत्विक और पथिव।
अब देखते हैं फील्ड रिस्ट्रिक्शन खुलने के बाद जो तीसरी ओवर की जिम्मेदारी है वो किसे कप्तान देते हैं। तीसरी ओवर की जिम्मेदारी लेके आए हैं योगेश। अब देखना पड़ेगा कि यहाँ पे फील्ड रिस्ट्रिक्शन खुलने के बाद योगेश किस प्रकार की गेंदबाजी करते हैं और ऋत्विक और प्रतीक किस प्रकार की बल्लेबाजी करते हैं। तो यहाँ पे पूरी तरह से मैदान सज चुका है मेगा फाइनल के लिए और तीसरी ओवर की जिम्मेदारी लेने के लिए आए हैं योगेश और उनका सामना करेंगे प्रतीक। काफी आक्रामक रूप से खेलते हुए तीन गेंदों में सात रन बना के, जिसमें एक अहम चौका भी शामिल है। काफी बढ़िया गेंद, पूरे सम्मान के साथ सीधे बल्ले से खेला हुआ शॉट, फील्डर जब तक फील करे एक रन आसानी से मिल जाएगा और एक रन चुराने में कामयाब। और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ अब जा पहुंचेगा तैंतीस रन एक विकेट के नुकसान पे। तो यहां से जो सोलह के औसत से जो रन बन रहे हैं वो रनों की गति यहाँ पे बल्लेबाज बढ़ाने की कोशिश करेंगे, लेकिन उसे रोकने की पूरी जिम्मेदारी यहाँ पे योगेश के गेंदबाजी में रहेगी। फील्डिंग में थोड़ी सी तब्दीली की गई है, जो लॉन्ग ऑन की दिशा में नेहल थे उसे लॉन्ग ऑफ की दिशा में भेज दिया गया है और धीरे धीरे, क्योंकि यहाँ पे फील्डिंग में थोड़ी सी सजावट करनी जरूरी है, क्योंकि लेफ्ट हैंड और राइट हैंड का कॉम्बिनेशन है। ऋत्विक जो कि आक्रामक रूप से खेलते हुए तीन गेंद में छह रन बना के अभी भी खेल रहे हैं। और यहाँ पे काफी बढ़िया गेंद, ऋत्विक कुछ समझे उससे पहले कीपर के दस्ताने में, और कीपर ने कोई गलती नहीं की, नतीजा बिंदी गेंद। तो काफी देर के बाद यहाँ पे बिंदी गेंद देखने को मिल रही है।
દેખાય ને કેમ દેખાય? લાઈટ તો ખરી જ કે નહીં એટલે. દેખાવાનું શાના પર ડિપેન્ડ કરે? લાઇટ પર ડિપેન્ડ કરે. તમારા આંખમાં લાઇટ જાય તો દેખાય, બીજું કંઈ આવે નહીં એમાં.
હવે ભાઈ એક વાર અહીંયા પેલે નહીં થાય કાના ભાઈ. હવે હવે ભાઈ નહીં થાય, હવે પછી થાય તો ચાલુ બોલે કેમ?
यहाँ पे
આપણે કંઈ નહીં બોલવાનું, તું ટેન્શન ના લે ને, એ એમ્પાયરનું કામ અમુક વસ્તુ.
બેટ્સમેનને ઈશારા કરી દેવાનો.
હવે નહીં અપાય ગેલી વાત ભાઈ.
हाँ,
તમારે એમ્પાયરને ત્યાં ગઈને તુમડીમાં ગઈને કહેવાનું હતું. હોય એટલે એમ્પાયરને ગઈને સુમડીમાં કહેવા પડે ભાઈ આ જોજે.
તારા બેટ્સમેન ને કહી તો બી ચાલતો.
હા હા તમે બોલી દઈ બહારથી તે પેપર ખોલી કાઢ્યું તમે. પેપર ફૂટી ગયું.
फुल टॉस गेंद उठा के खेल दिया है, फील्डर के पास उसे रोकने का मौका जरूर था, लेकिन इतने अनुभवी फील्डर है फिर भी अमित ने वहां पे गलती कर दी। गेंद के पास जाना चाहिए था, उनको गेंद ने आने दिया और नतीजा वन बाउंस गेंद चली गई सीमा रेखा के बाहर और चार रन मिलते हुए यहाँ पे। अभी तक तो दूसरी ओवर की तीन गेंद फेंकी जा चुकी है और स्कोर बोर्ड पे स्कोर लग चुका है थर्टी सेवन, तो काफी अच्छा स्कोर कहे आ जाएगा। यहाँ पे ये मेगा फाइनल है और फाइटिंग स्कोर अस्सी के आसपास होना चाहिए। अगर अस्सी के आसपास स्कोर बनता है तो निश्चित रूप से ये फाइटिंग स्कोर कहा जाएगा। यहाँ पे ध्रुवांश इलेवन और महाकाल के बीच में जो टॉस हुआ था, जो महाकाल ने जीता था। हेलो हेलो
સેલ પટી ગયા.
Hello hello
થોડા
hello.
આ માઈક લેવો આ. ભાઈ હું આ બોલે. આ બોલે હું
એક રન લીધો.
हेलो, रुकावट के लिए खेद है, फिर से मैदान की ओर ले चलते हैं। ये तीसरी ओवर का खेल जारी है और स्कोर बोर्ड पे स्कोर लग चुका है थर्टी नाइन एक विकेट के नुकसान पे। तो जो रनों की गति बढ़ी थी उनको रोकने में थोड़े से यहाँ पे योगेश जरूर कामयाब हुए और उसकी अगली गेंद काफी अच्छा शॉट, मिड ऑफ पे खेला हुआ शॉट, लेकिन एक ही रन से यहाँ पे ऋत्विक को संतोष करना पड़ेगा। ऋत्विक पूरी तरह से जानते हैं कि उनकी विकेट का वो महत्व भी जानते हैं और नतीजा अभी भी पूरी संभल के अपनी पारी आगे खेल रहे हैं क्योंकि मोनाक आउट होकर वापस पहले में पहुंच चुके हैं। यहाँ पे तीन ओवर की समाप्ति हो चुकी है, तो तीन ओवर की समाप्ति पे स्कोर हुआ है चालीस रन एक विकेट के नुकसान पे।
હવે બોલ બદલાવ હે જૂનો.
પણ ચાર ઓવર પછી બદલાય. ત્રણ
ચાર ઓવર પછી બદલાય કહી દેજો નિલેશભાઈ. એ તો વ્રત છે એટલે વાંધો નહીં. પણ ચાર ઓવર પછી. ચાર ઓવર પછી. જૂનો જૂનો જૂનો.
यहाँ पे अगर बॉल का बदलने का प्रावधान है तो चार ओवर के बाद बॉल बदली जाएगी, वो बोथ साइड रहेगा, दोनों टीम के लिए यही नियम रहेगा। व्रज वैष्णव जो कि इस टूर्नामेंट को सफल बनाने के लिए काफी अहम भूमिका निभाते हुए काफी मेहनत की है, पिच बनाने में, आयोजन करने में और सभी में उनका बढ़िया ही सहयोग रहा है। तो आयोजक की ओर से उनका भी हम आभार प्रकट करते हैं। एम्पायर से विनती है कि जल्द से जल्द मैच चालू करें। हम जानते हैं कि यहाँ पे जो ये ग्रास वाला विकेट है तो यहाँ पे डूब गिरती है तो थोड़ा सा गेंद गीला हो जाता है, लेकिन फिर भी हमारे टाइम्स के साथ यहाँ पे मैच चलना चाहिए।
ટાઈમિંગ કેટલા વાગે ચાલુ? નવ વાગે ચાલુ થઈ જાય. સાડા નવ હે ને? હા ભાઈ, નવ સાડા નવ વાગે મેચ ચાલુ થઈ જાય. સાડા નવ પહેલા હલ્દિયા મેચ.
હા, હાડા ચાલુ કરી લઈએ
પિસ્તાલીસ મિનિટ પછી જવાનું.
આપણે. ચાર ઓવર પછી ચાર બોલ. હા, બધું બધું આવી ગયું, આવી ગયું. આ બધાને બોલાયું ગયું, તું ટેન્શન ન લે. નહીં બધું આલું, બધા બધા આલા બધા જોઈ લે ને, એક બી ના નામ બાકી નહીં.
અંદર જેટલા આવેલા તેટલા નામ લખી દીધા પેલા.
તો આમ સાઈડે રે, હમણાં તારે એવું કોઈ કહેવાની આવવાનું પતી ગયો હવે. એ તો પહેલા જ કહી દેવા પડે. ના.
चौथी ओवर की जिम्मेदारी कमलेश को दी है। जो रनों की गति थोड़ी सी रुकी हुई है उसे बढ़ाने की कोशिश में ऋत्विक ने काफी अच्छा यहाँ पे शॉट लगाया चार रनों के लिए। और इसी बीच यहाँ पे गेंद काफी देर तक हवा में, लेकिन सेफ जोन में गिरेगी। ऋत्विक के लिए कोई खतरा नहीं, लेकिन दूसरे रन के लिए वहां पे दौड़ना चाहते थे, वहां पे खतरा जरूर हो सकता है, लेकिन यहाँ पे प्रतीक ने उसे मना कर दिया। नतीजा एक ही रन से यहाँ पे ऋत्विक को संतोष करना पड़ेगा, लेकिन इस एक रन के साथ अब स्कोर जा पहुंचा है 47। तो ये चौथी ओवर का खेल जारी है और स्कोर बोर्ड पे स्कोर लग चुका है 47। तो काफी अच्छा स्कोर कहा जाएगा और उसका पूरा श्रेय जाएगा मोनाक, ऋत्विक और पथिक को। तो काफी अच्छा स्टार्ट मिला है। तो यहाँ पे एक बात जरूर करना चाहूंगा कि टॉस यहाँ पे महाकाल ने जीता था, लेकिन फील्डिंग चुनी थी, तो थोड़ा सा यहाँ पे निर्णय अब
એક મિનિટ સંભળાય.
હો એ હિતેશભાઈ વાત કર્યો હતો.
એની પાડી એમ કે મેં શું પકડવાના પડવાનું કે નહીં?
આપણે તો હું આપણે તો સ્કોરિંગ કરતા.
काफी देर तक हवा में फील्डर उसके नीचे और यहाँ पे बड़ी मछली को जाल में फंसा लिया था, लेकिन वो जाल टूट का और नतीजा यहाँ पे प्रतीक को यहाँ पे एक जीवनदान मिलता हुआ। नेहल जैसे मंजे हुए खिलाड़ी को इस प्रकार की गलती करते हुए मैंने पहली बार देखा है। काफी बढ़िया फील्डर है, लेकिन आज गलती कर बैठे। मेरे ख्याल से यहाँ पे ये जो मेगा फाइनल चल रहा है उसका दबाव उनके पास है और नतीजा प्रतीक को यहाँ पे पहला जीवनदान मिलता हुआ। नेहल के हाथ में लॉलीपॉप सा कैच था और वो कैच छोड़ दिया और नतीजा यहाँ पर प्रतीक को पहला जीवनदान मिलता हुआ। नेहल जो कि काफी अच्छे फील्डर हैं, उनके हाथ में गेंद यानी कि फेविकॉल का मजबूत जोड़, लेकिन आज वो फेविकॉल का मजबूत जोड़ टूट चुका है। और इसी बीच यहाँ पे काफी अच्छी गेंद टप्पा खाने के बाद हल्की सी बाहर निकली, गेंद बल्लेबाज के पास उसे खेलने का कोई मौका नहीं और नतीजा गेंद चली गई कीपर के पास में, कीपर ने कोई गलती नहीं, तो काफी देर के बाद फिर से एक और डॉट गेंद देखने को मिल रही है। तो ये चौथी ओवर का खेल जारी है और खेल आगे बढ़ता हुआ जा रहा है और उसके साथ रनों की गति भी बढ़ रही है। उसी बीच यहाँ पे पूरे सम्मान के साथ पॉइंट की दिशा में खेला हुआ शॉट, पॉइंट के फील्डर जब तक फील करे एक रन चुरा लिया, तो यहाँ पे उनचास रन बन चुके हैं और वेलकम फिफ्टी के पास स्कोर पहुंचता हुआ। तो चार ओवर में पचास रन का स्कोर बना लेना इतना आसान नहीं है और इस पिच पे बनाना तो उससे भी बड़ा मुश्किल काम है। उसी बीच थोड़ा सा फील्डिंग का मुआयना करते हुए कमलेश अगली गेंद के लिए टप्पा खाने के बाद बहुत दूर चली गई और हमारे एम्पायर कुणाल के द्वारा व्हाइट का इशारा और अतिरिक्त रन के साथ यहाँ पे पचास रन का यहाँ पे आंकड़ा छूटी हुई ध्रुवांश इलेवन। तो वेलकम फिफ्टी काफी जल्दी में पहुंच गई है फिफ्टी के पास, लेकिन अब यहां से कितने रन बटोर पाती है वो आने वाला वक्त बताएगा। और उसी बीच यहाँ पे काफी अच्छा शॉट, कारपेट के सहारे खुला हुआ शॉट और यहाँ पे फील्डिंग में थोड़ी सी गड़बड़ी और नतीजा चार रन, जहां एक रन होना चाहिए था वहां हल्की सी मिसफील्ड और नतीजा चार रन। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे महाकाल के जो फील्डर है थोड़ा सा दबाव महसूस कर रहे हैं। पहले नेहल ने एक लॉलीपॉप सा कैच छोड़ दिया और उसके बाद ये फील्डर ने हल्की सी मिसफील्ड की।
મેં ત્યાં નહીં મેં પેલું લાઈવમાં જોયું. અમારા ભવેશભાઈ ચાલતું હોય તો અમારામાં પકડાઈ જ જાય એટલે ટેન્શન નહીં.
ड्रिंक्स ब्रेक के बाद फिर से मैदान की ओर चलते हैं। तो चार ओवर के बाद यहाँ पे गेंद बदली जाएगी। तो चार ओवर के बाद हाँ दोनों टीम को चार ओवर के बाद गेंद बदलने का मौका दिया जाएगा। बोथ साइड यही नियम रहेगा। और ये जो मेगा फाइनल चल रहा है तो मेगा फाइनल में ये अभी स्ट्रेटेजिक टाइम आउट चल रहा है, तो यहाँ पे देखना पड़ेगा कि बल्लेबाज और गेंदबाज ने किस प्रकार की स्ट्रेटेजी बनाई है। मेरे ख्याल से गेंदबाज की स्ट्रेटेजी यही रहेगी कि जो चार ओवर में 54 रन का यहाँ पे जो स्कोर खड़ा कर दिया है, तो उसे जितना जल्दी से जल्दी जो एवरेज बढ़ चुका है उसे रोकने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो बल्लेबाज है वो ज्यादा से ज्यादा रन बनाने की कोशिश करेंगे।
નીરવભાઈને પૂછીએ. આપણે બેહીએ આપણે તો કઈ નહીં.
फिर से वही गलती दोहराते हुए सभी फील्डर। ओके ओके कई भाई कई गाड़ी एक्सेस।
એક્સેસ. પેલા બોલ જ મારવાનો
हाँ, मेरे ख्याल से यहाँ पे महाकाल के जो फील्डर है सभी फील्डर थोड़ा सा दबाव महसूस कर रहे हैं। बारी बारी सभी फील्डर थोड़ी सी मिसफील्ड कर रहे हैं। अभी अभी यहाँ पे एक मिसफील्ड जरूर हुई और मिसफील्ड की वजह से चार रन मिले और स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है 58 रन।
હા એક્સેસ ગાડીની ચાવી મળી.
यहाँ पे फिर से दिशा से भटके और नतीजा हमारे एम्पायर जयदीप रावल सर के द्वारा वाइड करा दी गई। अतिरिक्त एक रन और मिलेगा और इस एक अतिरिक्त रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा 59 एक विकेट के नुकसान पे। तो अब यहां से विकेटें इतनी मायने नहीं रखती, बल्लेबाज के लिए बल्लेबाजी अहम हो जाएगी क्योंकि यहां से जितने ज्यादा रन हो गए ज्यादा रन बटोरने की कोशिश करेंगे। और इसी बीच यहाँ पे वाइड इस ऑफ गेंद फेंकने में कामयाब।
ડોટ બોલ.
हमने यहाँ पे पूरी टूर्नामेंट में देखा है कि जब गेंद वाइड इस ऑफ पड़ती है तो उसे खेलना बैट्समैन के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है और वो कारगर साबित हुई है। तो यहाँ पे जितने भी जो गेंदबाज है वो जो अगर मेरी कमेंट्री सुन रहे हैं तो उनको ये बात जहन में रखनी पड़ेगी कि और लेग साइड पे फिर से फिर से गलती कर दी और यही गलती का खामियाजा भुगतना पड़ेगा चार रन से। अगर आप गलती करोगे तो निश्चित रूप से खामियाजा भुगतना पड़ेगा और खामियाजा यहां पे भुगतना पड़ेगा चार रन से।
બહુ ખરાબ લાવવાની લાગી.
काफी यहां पे बढ़िया बल्लेबाजी करते हुए दोनों बल्लेबाज ऋत्विक खेल रहे हैं चौदह गेंदों में अट्ठाईस रन और प्रतीक खेल रहे हैं सात गेंदों में चौदह रन, यानी कि दोनों दो सौ की स्ट्राइक से खेल रहे हैं। यह भी एक महत्वपूर्ण संयोग बना हुआ है कि दोनों बल्लेबाज यहां पे खेल रहे हैं और वो भी उनका स्ट्राइक रेट है दो सौ का।
આવ્યા કરો નહીં મળે તો હું કે
मेरे ख्याल से गेंद यहां पे घूम चुकी है, खो चुकी है, तो सभी जो यहाँ पे खेल रहे हैं फील्डर उनसे विनती है कि वो फील्ड में आ जाए।
આવ્યા કરો એ લોકો.
यहाँ पे एक महत्वपूर्ण सूचना प्रेक्षक के लिए है कि एक्सिस की जो चाबी है वो चाबी मिली है, उसके साथ एक छोटी चाबी भी है, तो जिसकी भी हो वो यहां से आके कमेंट्री बॉक्स में से ले जाए।
હા એક્સેસ ગાડી.
एक्सिस गाड़ी की यहाँ पे चाबी मिली है, उसके साथ एक चाबी और भी जुड़ी हुई है, तो जिसकी भी है वो यहाँ पे कमेंट्री बॉक्स में आप कमेंट्री बॉक्स में आके ले जाए।
चौदह यहाँ पे चार ओवर और तीन गेंद हो चुकी है और स्कोर बोर्ड पे स्कोर लग चुका है तिरसठ रन, 63।
ડોટ ને
और यहाँ पे फिर से मैं बार बार वही बताने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर वाइड ऑफ गेंद डालते हैं तो वो गेंद काफी कारगर साबित होती है, लेकिन अगर आप दिशा से भटकेंगे तो वहां पे सभी जो बल्लेबाज है वो आपको पटकेंगे और वही हो रहा है क्योंकि ऋत्विक पंद्रह गेंदों में अट्ठाईस रन बना के अभी भी क्रीज पे मौजूद और प्रतीक चार सात गेंदों में चौदह रन बना के अभी भी क्रीज पे मौजूद। और उसी बीच फिर से यहाँ पे एक रन के लिए दौड़ चुके हैं और हल्की सी मिसफील्ड नेहल के द्वारा, लेकिन दूसरे रन की यहाँ पे कोई गुंजाइश नहीं। नतीजा उनको एक ही रन से संतोष करना पड़ेगा और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ अब पहुंच चुका है 64, एक विकेट के नुकसान पे। ये पांचवी ओवर का खेल जारी है और रन बन रहे हैं तेरह की औसत से ज्यादा से, तो काफी अच्छा स्कोर यहाँ पे। अगर प्रोजेक्ट स्कोर की बात की जाए तो 106 के आसपास की, यानी कि 100 के ऊपर स्कोर चला जाएगा अगर इसी प्रकार रन बनते रहेंगे तो। और उनका पूरा श्रेय जाएगा ये दोनों बल्लेबाज के ऊपर। काफी जम के यहाँ पे जो गेंदबाज की है वो पिटाई कर रहे हैं।
હાલો એક્સિસ કે આલી આલી એસો કા
રોનકની મને પૂછે
હા
એ જ ને.
હા હું તમારી પાસે સેમ ચાય.
હા હા નહીં કઈ વાંધો નહીં. આપણી ઘરની ચાય ઘરમાં જ આવી ગઈ, ટેન્શન નહીં.
હા નહીં ગોડાઉનની ચાય
નહીં કઈ કઈ વાંધો નહીં.
ચેટુભાઈ આપી ગયો.
નેતા સાંભળ એટલે ચા એ એને ગમે તેને આપ્યા કરે ને.
હા નહીં બરાબર. હા હા ગાડી એટલે
પેટ્રોલ પૂરું થઈ ગયું હે.
ડોટ બોલ આવ્યો ને?
નહીં આવ્યો આવ્યો રન.
કોણે લીધો? પટી કે પાસઠ રન. બોલ દેજો સ્કોર બોર્ડ. નિલેશ કાકા પાસઠ રન.
એ એવું એક એક ઓવરમાં પાણી પાયા કરે. હા ફિલ્ડરને
કાનાભાઈ હવે એક એક
ના જ પાડે ને પડે પેલા કરે ને કે હાર એક ઓવર હું પાણી પીયા કરે.
મજા નહીં આવે, ટાઈમ બગડે આપણો.
તમે અહીંયાથી સંદેશો મોકલવા માંગતા હોય પણ કબૂતર અમને નહીં બનાવી.
સંદેશો કબૂતર હજી છ ઓવર પછી બનાવે ચાલે.
ચાલો કોણ આવ્યું? અમિત કે
અમિત અમિત
अब छठी ओवर की जिम्मेदारी लेके आए हैं अमित, अपने कोटे का दूसरा ओवर और अपनी टीम के लिए छठी ओवर की जिम्मेदारी अमित के ऊपर आई है। अमित जो कि पहली ओवर में थोड़े से महंगे जरूर साबित हुए, लेकिन कप्तान ने उन पर भरोसा जताया है और उनका सामना करेंगे ऋत्विक, जो कि अभी भी सोलह गेंदों में
પછી કયો ઋત્વિક આમાં કેમ નહીં બદલાયું?
એટલે બદલાય વાર લાગે.
काफी बढ़िया शॉट इस बार स्नेहल के हाथों में, लेकिन इस बार स्नेहल ने कोई गलती नहीं की, तो अमित विकेट चटकाने में अब कामयाब। बड़ी मछली ऋत्विक को जाल में फंसाया और नतीजा ऋत्विक आउट होकर वापस पहले में।
પાંચસો એક કેવન તરફથી મળી જાય.
પાંચસો એક એકસો એક
પાંચસો એક છે ઋત્વિક નો એક પાંચસો એક છે.
આવ્યો કે?
હા કહી દેજો કહી દેજો.
હા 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 સિક્સટી ફાઈવ પાસઠ પાસઠ
અમિતનો હિસાબ
જે દેખાય તે
હા એટલે છસો થી અમિતનો હિસાબ હે ને. કરણ જલારામ ખમણ તરફથી પાંચસો રૂપિયા અમિતને. હા એટલે હજાર એટલે હજાર અગિયારસો રૂપિયા તારે જમા કરાવવાના અહીંયા. હા અહીંયા આપી જા ને એટલે આપી જાય પૈસા.
तो यहाँ पे अमित ऋत्विक की विकेट लेने में कामयाब रहे, यानी कि 501 रुपया का नकद पुरस्कार उनको यहाँ प्राप्त हो चुका है। विवेक और केवल के द्वारा उनके लिए इनाम की घोषणा की गई थी, अगर ऋत्विक का विकेट लेते हैं तो 501 रुपये का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। और करण जलाराम की ओर से भी उनको 501 रुपये का पुरस्कार देने का यहाँ पे कॉल आ चुका है, तो उनको भी 501 रुपये का वो इनाम मिलेगा।
વિશાલ ઉર્ફે વિકી સ્ટ્રાઇક પર રાઈટ હેન્ડ કરી એમનો નવો બેટ્સમેન છે.
हाँ। हम्म।
એટલે સારું રહ્યું.
अमित जो कि ऋत्विक का विकेट चटका में कामयाब रहे। स्नेहल जो कि कैच जरूर छोड़ चुके थे, लेकिन ऋत्विक की कैच में बाद में दूसरी कोई गलती नहीं की और, और यहाँ पे कीपर के द्वारा गलती कर दी। बाई के रूप में जरूर एक रन मिला। यहाँ पे महाकाल के जो फील्डर है बार बार वही गलती दोहराते हुए थोड़ा सा यहाँ पे दबाव महसूस करते हुए, लेकिन स्कोर बढ़ता हुआ अब जा पहुंचा है 68। लेकिन यहाँ पे अमित पहली ओवर में जरूर महंगे साबित हुए, लेकिन इस बार उनकी तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि ऋत्विक का महत्वपूर्ण विकेट लिया। ऋत्विक जो कि आक्रामक रूप से खेल रहे थे और इस बार फिर से काफी बढ़िया गेंद, तो काफी अच्छा कमबैक करते हुए पहली ओवर में 15 रन दिए थे, लेकिन अब तीन गेंद चार गेंद में सिर्फ अब उन्होंने
કેટલા દિયા એક જ આપ્યો કેમ?
एक ही रन दिया है उन्होंने। काफी बढ़िया शॉट, स्ट्रेट ड्राइव खेला हुआ शॉट, दो फील्डर उसके पास पहुंच चुके हैं फील्डिंग के लिए और काफी बढ़िया फील्डिंग एक ही रन से यहाँ पे विकी को संतोष करना पड़ेगा। विशाल जो कि विकी के नाम से जाने जाते हैं और यहाँ पे जो ये मैच मेगा फाइनल खेला जा रहा है उसमें पहुंचाने में उनका भी अहम योगदान रहा है। तो काफी अच्छा शॉट, थर्डमैन की दिशा में खेला हुआ शॉट, लेकिन एक ही रन से यहाँ पे संतोष करना पड़ेगा प्रतीक को और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है सित्तेर रन, सेवेंटी, दो विकेट के नुकसान पे। तो छह ओवर की समाप्ति हो चुकी है और छह ओवर की समाप्ति पे स्कोर हुआ है सेवेंटी रन। तो यहाँ पे अमित की गेंदबाजी की इस बार तारीफ करनी पड़ेगी क्योंकि उन्होंने अपनी गेंदबाजी में महज तीन रन दिए और एक महत्वपूर्ण विकेट ऋत्विक का चटकाया और ऋत्विक के आउट होने के बाद जो रनों की गति बढ़ चुकी थी, तेरह के और चौदह के आसपास से जो स्ट्राइक रेट से यहाँ पे रन चल रहे थे, वो अब ग्यारह से के करीब आप पहुँची है। तो थोड़ी सी स्ट्राइक रेट में यहाँ पे गिरावट ज़रूर आई है ऋत्विक के आउट होने के बाद। तो अब विकी और पथिक को यहाँ से जो स्ट्राइक रेट में गिरावट आई है उसे बढ़ाने की ज़िम्मेदारी उनके ऊपर आया जाएगी।
કોણ આવ્યું હવે?
योगेश के
યોગેશ યોગેશ.
યોગેશ જ આવ્યો ને?
अब गेंदबाजी की ज़िम्मेदारी लेके आए हैं योगेश, अपने कोटे का दूसरा और अपनी टीम के लिए सातवां ओवर। योगेश जो कि काफी अच्छी गेंदबाजी की, महज उन्होंने पहली ओवर में सिर्फ आठ रन दिए थे और रनों की जो गिरावट आई है तो उसके लिए उनकी गेंदबाजी भी थोड़ी सी यहाँ पे ज़िम्मेदारी है। अब स्ट्राइक पे है पथिक और उनका सामना होगा योगेश से, गेंदबाज है योगेश। यहाँ पे पॉइंट की दिशा में फील्डर के सर के ऊपर से खिला हुआ शॉट, फील्डर कोई मौजूद नहीं तो निश्चित रूप से गेंद यहाँ पे चार रनों के लिए चली जाएगी और इस चार रन के साथ स्कोर अब बढ़ता हुआ जा पहुंचेगा 74, लॉस ऑफ टू विकेट। ज्यादातर जो बल्लेबाज होते हैं वो लेग साइड पे खेलने के लिए तैयार रहते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रतीक के बल्लेबाजी की तारीफ करनी पड़ेगी। उन्होंने जितने भी ज्यादा से ज्यादा रन बनाए वो ऑफ साइड पे बनाए हैं और इस प्रकार का शॉट खेलना इतना आसान नहीं होता है। कवर के दिशा में से, पॉइंट की दिशा में से खेलना आसान। और इसी बीच फिर से यहाँ पे बढ़िया शॉट, लेकिन इस बार वहाँ पे फील्डर तैनात कर दिया गया है, अमित के रूप में वहाँ पे फील्डर है और काफी अच्छे फील्डर है, तो उनके द्वारा एक ही रन यहाँ पे मिलेगा। काफी बढ़िया थ्रो भी रहा, कीपर की हाथ से थोड़ी सी गेंद छटकी जरूर थी, लेकिन एक रन से यहाँ पे दोनों बल्लेबाज को संतोष करने पड़ेगा और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ अब जा पहुँचा है 75, यानी कि 75 रन बन चुके हैं दो विकेट के नुकसान पे और ये सातवां ओवर प्रगति पे है। काफी बढ़िया गेंद, टप्पा खाने के बाद हल्की सी बाहर निकली। विकी ने थोड़ा सा एम्पायर
વિકી એ તો મારે તો વિકી જ ચાલે કેમ કે ગેમ ન પૂર્યો મેં.
योगेश की अगली गेंद खेलने के लिए
અવાજ કેમ બદલાઈ ગયો?
इस बार फिर से गेंद काफी देर तक हवा में, लेकिन वहां पे फील्डर मौजूद। इस बार फिर से गेंद इतना आसान नहीं था कैच, लेकिन जो भी कैच हो, अगर आप फाइनल में खेल रहे हैं तो इस प्रकार का आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा कि कैच पकड़नी पड़ेगी। कैचेस विन मैचेस। अगर इस प्रकार से आप कैच छोड़ते रहेंगे तो जो ये फाइनल का मेगा मुकाबला है, महामुकाबला है, उससे आप बिछड़ भी सकती है। यस, इस बार थोड़ी सी दिशा से भटके और हमारे एम्पायर जयदीप रावल काफी चौकन्ने और नतीजा वही शाहरुख वाली पोज और नतीजा वाइड अतिरिक्त रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 78। इस बार लंबी हिट लगाने की कोशिश, लेकिन टप्पा खाने के बाद गेंद थोड़ी सी बाहर निकली और वहां पे कीपर ने भी चतुराई दिखाई और हल्की सी अपील, लेकिन हमारे एम्पायर कुणाल पटेल के ऊपर कोई प्रभाव नहीं। नतीजा विकी अभी भी सुरक्षित अपनी क्रीज में मौजूद। विशाल जो कि काफी लंबी लंबी हिट लगाने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन आज थोड़े से यहाँ पे लंबी हिट लगाने की कोशिश में जोखिम उठा रहे हैं, लेकिन छह गेंदों में अभी भी सिर्फ तीन रन बना के क्रीज पे मौजूद है।
બનશે જ નહીં બંધ થઈ લાઈટ.
फिर से लंबी हिट लगाने की कोशिश, कीपर के हाथ से गेंद छूटी और गेंद चली गई है कवर बाय के रूप में एक रन मिलेगा और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है 79, दो विकेट के नुकसान पे। तो काफी बढ़िया गेंदबाजी योगेश के द्वारा, दो ओवर में सिर्फ 16 रन दिए, लेकिन विकेट लेने में कामयाब नहीं रह गए, लेकिन फिर भी रनों की जो गति थी वो गति जरूर रोक पाए हैं। अभी भी आखिरी ओवर का शेष गेंद बाकी है, यानी कि अभी भी छह गेंदें बाकी है और छह गेंद में कितना स्कोर बढ़ा सकते हैं वो देखने पड़ेगा। सात ओवर की समाप्ति हो चुकी है, सात ओवर की समाप्ति पे स्कोर हुआ है स्कोर बोर्ड पे 79, लॉस ऑफ टू विकेट। आखिरी ओवर की जिम्मेदारी लेके आए हैं आदित्य। आदित्य पहली ओवर में 12 रन जरूर दिए थे, लेकिन अब देखना पड़ेगा कि आखिरी ओवर स्लॉग ओवर में क्या करते हैं वो। काफी अच्छा शॉट विशाल के द्वारा, एक रन जरूर चुराने में कामयाब रहेंगे, दूसरे रन के लिए जाना चाहते थे लेकिन वहां पे बढ़िया फील्डिंग। दूसरे रन के लिए प्रतीक दौड़ भी चुके थे लेकिन विकी ने मना किया क्योंकि विकी के बल्ले पे गेंद आ नहीं रही है, तो प्रतीक जितने ज्यादा से ज्यादा गेंद खेलेंगे उतना अच्छा रहेगा। यहाँ पे
લીધો સિંગલ વિશાલે. તો એને ચાલે.
આપો આપો એનું કુલર આપો ને નીચેનું.
અરે ચાલે ચાલે.
ભાઈ અમે પાણી જ પીતા છે હે.
આઉટ.
નહીં કઈ નહીં.
और यहाँ पे विकेट चटकाने में कामयाब प्रतीक आउट होकर वापस पवेलियन में। प्रतीक ने अपनी टीम के लिए 12 गेंदों में 23 रन का योगदान दिया।
જાક તો બેજો, મેં ઉપર બેસી જાઉં.
નહીં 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 બહુ ઠંડુ. મને જ કઈ વાંધો મને તો ઉલટું સારું આમ.
કોણ આઉટ થયું?
પટીક પટીક આવતી બારા ગેંદોં में तीस રન.
ખાલી મને રન જ જોઈએ છેલ્લે, બીજું કઈ જોઈએ નહીં.
तो ये आखिरी ओवर का खेल जारी है और प्रतीक आउट होकर वापस पवेलियन में पहुंच चुके हैं। 12 गेंदों में 23 रन का महत्वपूर्ण योगदान दिया और यहाँ पे जो 80 रन का स्कोर खड़ा किया गया है उसमें उन्होंने भी अहम भूमिका निभाई है। पहले मोनाक ने अच्छा स्टार्ट दिया, उसके बाद ऋत्विक ने भी काफी बढ़िया बल्लेबाजी की और उसके बाद प्रतीक, अब प्रतीक का स्थान लेने के लिए पहुंच गए हैं
કોણ?
પ્રતીક પ્રતીક.
प्रतीक
એ માહિયા જ નહીં.
आदित्य, जो कि एक विकेट चटकाने में जरूर कामयाब रहे हैं।
એ તારું આગળ નથી હોય
काफी अच्छी गेंद, लंबी हिट लगाने की कोशिश, लेकिन गेंद चली गई सीधी पैरों की दिशा में, पैरों से टकराई और नतीजा लेग बाय के रूप में एक रन जरूर मिलेगा। इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है 81, 3 विकेट के नुकसान पे।
લા આનું દસ વાઈફાઈમાં કેમ લોચા લાગે? વેલો અપડેટ નહીં થાય ને ક્રિકેટર્સમાં? ક્રિકેટર્સમાં અપડેટ વેલું નહીં થાય એટલે.
आखिरी ओवर की अगली गेंद खेलने के लिए विकी तैयार। फुल टॉस गेंद थी लेकिन पूरी तरह से चूके।
નહીં બરાબર છે. વાઈટ એ તો અમુક બોલ એકદમ આપને એવું લાગે પણ
પટી કે પહેલા બોલે સિંગલ લીધો ને.
काफी बढ़िया गेंद, लेकिन कीपर से यहां पे गलती हुई, नतीजा एक रन। आज मिसफील्ड की वजह से अगर महाकाल इलेवन की फील्डिंग की बात की जाए तो मिसफील्ड से काफी रन बने हैं और बाय के रूप में यहाँ पे और एक रन मिला है।
બાય ના આપ્યો ને?
तो मिसफील्ड की वजह से मेरे ख्याल से 10 से 15 रन उन-, होने दिए। अगर वो रन बचते तो यहाँ पे ये स्कोर अलग होता और कुछ नज़ारा अलग होता। लेकिन अब जब फील्डिंग में ये गड़बड़ी हो ही चुकी है तो अब क्या कर सके, जब चिड़िया चुग गई खेत।
કેટલા? એક્સ્ટ્રા નવ વાઈડ. હા.
इनकी आखिरी गेंद, फुल टॉस गेंद, वहां से फिर से एक बार फिर मिस्टेक, और जहां पे एक रन बनना चाहिए था वहां पे दूसरा रन चुरा लिया। तीसरे रन के लिए यहाँ पे दौड़ना जरूर चाहेंगे और यहाँ पे रन आउट। तो ये इस बार यहाँ पे कीपर ने जरूर सूझबूझ, क्योंकि बेल्स उड़ चुके थे तो यहाँ पे स्टंप उखाड़ना जरूर था और स्टंप उखाड़ दिया। नतीजा विकी रन आउट होकर वापस पेविलियन में। तो यहाँ पे पारी की समाप्ति हो चुकी है और पारी की समाप्ति पे स्कोर हुआ है 84। अगर महाकाल को यह मैच जीतना है और वो चमचमाती चैंपियन वाली ट्रॉफी हाथ में उठानी है तो 85 रन उनको बनाने पड़ेंगे। यानी कि ध्रुवांश इलेवन ने यहाँ पे 84 रन बना के 85 रन का लक्ष्य दिया है। तो अब देखते हैं कि वो चैंपियन वाली चमचमाती ट्रॉफी कौन हाथ में उठाएगा, वो आने वाला वक्त बताएगा और उसके लिए इंतजार करने पड़ेगा एक आखिरी इनिंग का।
Eighty five.
यहाँ पे महाकाल इलेवन को 85 रन का चुनौती दिया है।
અમિતભાઈને વિનંતી છે કે કમેન્ટ્રી બોક્સમાં આવે પોતાનું ઇનામ લેવા માટે. ઋત્વિકની વિકેટ લીધેલી હતી તેના પર પાંચસો પાંચસો રૂપિયા હતા વિવેકભાઈ અને કેવલભાઈ તરફથી અને કરણભાઈ જલારામ ખમણ તરફથી. ઓપનિંગ જોડી જ છે ને?
Thank you DJ. Golwad champions league season two 2024 का यहाँ पे ये मेगा फाइनल खेला जा रहा है और ये मेगा फाइनल के अंदर पहुंच चुकी है ध्रुवांश इलेवन और महाकाल और पहली इनिंग की समाप्ति हो चुकी है। पहली इनिंग की समाप्ति पे स्कोर हुआ है 84, लॉस ऑफ 4 विकेट और जीत के लिए यहाँ पे महाकाल को 85 रन का लक्ष्य दिया है। तो अब देखना पड़ेगा कि वो चैंपियन की ट्रॉफी है वो कौन उठाएगा, वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन यहाँ पे इस पूरी टूर्नामेंट को सफल बनाने के लिए आयोजकों ने काफी मेहनत की है। उसमें है नेहल पटेल, जयेश पटेल, हितेश वैष्णव और प्रीतेश पटेल, जिन्होंने इस टूर्नामेंट को सफल बनाने के लिए काफी जिम्मेदारी के साथ तीन दिन का बढ़िया आयोजन किया और इसके लिए मैं आयोजकों को धन्यवाद देना चाहूंगा और उसका आभार भी प्रकट करता हूं। लेकिन इस बढ़िया टूर्नामेंट को सफल बनाने के लिए जितना आयोग आयोजक का अहम योगदान रहा है, उसी प्रकार स्पॉन्सरों का भी अहम योगदान रहा है। उसी बीच फिर से यहाँ पे दूसरी इनिंग के लिए मैदान की ओर चलते हैं। गेंदबाज के रूप में यहाँ पे गेंदबाजी
कौन से भाई?
गेंदबाजी प्रतीक।
गेंदबाज के रूप में आए हैं प्रतीक और प्रारंभिक बल्लेबाज के रूप में आए हैं स्नेहल हड़पति और संजय। स्नेहल हड़पति जो कि महाकाल को फाइनल में पहुंचाने में उनका बढ़िया योगदान रहा है। दोनों बल्लेबाज ने काफी अच्छी पारी खेली है। तो अब देखना पड़ेगा कि वो चैंपियन वाली चमचमाती ट्रॉफी कौन ले जाएगा। काफी बढ़िया गेंद, लेग साइड पे काफी अच्छी तरह से खेला हुआ शॉट, एक रन जरूर मिलेगा। दूसरे रन के लिए यहाँ पर जाना चाहेंगे और आसानी से दूसरा रन भी चुरा लिया। मैंने यहाँ पे जितनी भी यहाँ महाकाल की जो मैच देखी उसमें जरूर ये देखा है कि जब तक स्नेहल और संजय और जो बल्लेबाज है वो विकेट पे दौड़ काफी लगाते, जहां एक रन बनना चाहिए था वहां पे दो रन चुराने में जरूर कामयाब रहते। इस प्रकार यहाँ पे स्नेहल दो रन से अपना और अपनी टीम का खाता खोलते हुए इस बार ऋतिक और गलती कर बैठी और बड़ी मछली जाल में फंस गई। स्नेहल आउट होकर वापस पवेलियन में। बढ़िया गलती यहाँ पे, बहुत बड़ी गलती कर दी स्नेहल ने। इस प्रकार के शॉट खेलने की यहाँ पे जरूरत नहीं थी, आवश्यकता नहीं थी और नतीजा आउट होकर वापस पवेलियन में। तो यहाँ पे गेंदबाज प्रतीक की तारीफ करनी पड़ेगी। बड़ी मछली स्नेहल को जाल में फंसाया और चलता किया। स्नेहल जो कि काफी निराश, लेकिन अब निराश होने से कुछ नहीं चलेगा। जब चिड़िया चुग गई खेत, यही कहूंगा मैं। पूरी जिम्मेदारी के साथ खेलना चाहिए था स्नेहल का, क्योंकि काफी अच्छी बल्लेबाजी के लिए वो जाने जाते हैं, लेकिन आज फाइनल में जरूर उन्होंने उनके कप्तान को निराश किया है और नतीजा सिर्फ दो रन बना के वापस पवेलियन में। इस प्रकार की रिवर्स स्वीप की जरूरत नहीं थी, क्योंकि प्रतीक जो कि मंजे हुए गेंदबाज है।
કોણ આવ્યો? બીજે આવ્યો કે?
જીલ જીલ જેડી.
જેડી.
अब आए हैं जिल, जो कि सेमीफाइनल के हीरो रहे हैं। अपनी टीम को जिताने में और फाइनल में पहुंचाने में बहुत बड़ा योगदान रहा है जिल का, जो कि आज बर्थडे बॉय है। काफी अच्छा शॉट, फील्डर वहां पे मौजूद, लेकिन एक रन से मेरे ख्याल से रोक नहीं पाएंगे। थ्रो जरूर खराब रही, फील्डिंग थोड़ी सी खराब रही। अगर सटीक थ्रो होता तो यहाँ पे निश्चित रूप से रनआउट का खतरा बना हुआ था।
प्रतीक जो कि थ्रो खराब था तो थोड़े से गुस्से में भी है, अगर सटीक थ्रो होता तो निश्चित रूप से कुछ हो सकता था वहां पे। उसी बीच अगली गेंद, इस बार फुल टॉस गेंद, फिर से वही दिशा में खिला हुआ शॉट, एक रन से इस बार भी रोक नहीं पाएंगे। इस एक रन के साथ स्कोर अब जा पहुंचा है चार रन, एक विकेट के नुकसान पे, जो कि बड़ी मछली स्नेहल को जाल में फंसाया था प्रतीक ने। स्नेहल अभी भी काफी निराश अपने शॉट से, काफी ऑफ स्टंप से बाहर हमारे एम्पायर का इशारा वाइड, और वाइड के साथ स्कोर बढ़ता हुआ पांच रन। यहाँ पे ध्रुवांश इलेवन 84 का अगर लक्ष्य बनाने में कामयाब रही है, 84 का उन्होंने जो लक्ष्य रख, 85 का लक्ष्य जो रखा है उसमें काफी बढ़िया गेंद। इस बार मेरे ख्याल से टप्पा खाने के बाद गेंद थोड़ी सी बाहर चली गई। बल्ले बल्लेबाज कुछ समझे उससे पहले ही कीपर के दस्तानों में, कीपर ने कोई गलती नहीं की, नतीजा स्कोर अभी भी रुका हुआ पांच रन।
લોકોના પહેલાં પંદર આવેલા નહીં, પહેલાં સત્તર આવેલા, બીજામાં પંદર આવેલા. અમિતના.
और यहाँ पे फिर से वही कहानी, गेंद टप्पा खाने के बाहर कीपर के दस्तानों में, कीपर ने कोई गलती नहीं की, नतीजा पहली ओवर की समाप्ति, और पहली ओवर की समाप्ति पे स्कोर बोर्ड पे स्कोर हुआ है पांच रन। अगर महाकाल और ध्रुवांश इलेवन की बल्लेबाजी और रनों की जो तुलना की जाए तो पहली ओवर की तुलना में यहाँ पे महाकाल ने पांच रन बनाए थे, जबकि ध्रुवांश ने पहली ओवर में सत्रह रन बटोर लिए थे, तो काफी आगे यहां से निकल चुके थे वो, और उनका पूरा श्रेय जाएगा मोनाक और ऋत्विक को। उन्होंने पहले ही ओवर से जो फील्ड रिस्ट्रिक्शन का उ-, उसमें ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करने का निश्चय किया था और उसमें कामयाब रहे थे, और दो ओवर में बत्तीस रन बटोरे थे, यानी कि सोलह की औसत से रन बनाए थे। जबकि यहाँ पे महाकाल की बात की जाए तो पहली ओवर में सिर्फ पांच रन बने हैं और एक महत्वपूर्ण विकेट स्नेहल के रूप में गिरा था। स्नेहल जो कि काफी अच्छे बल्लेबाज थे, लेकिन आप खास कुछ कर नहीं पाए और दो गेंद में दो रन बना के क्रीज यहाँ पे पेवेलियन में लौट चुके हैं।
કોણ આવ્યું?
यहाँ पे गेंद बैट का बाहरी किनारा जरूर लगा था, लेकिन सेफ जोन में गेंद गिरेगी। एक रन जरूर चुराने में कामयाब रहेंगे। इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ अब जा पहुंचेगा छह रन।
तो मैं जो बात कर रहा था महाकाल की गेंदबाजी की, तो महाकाल ने गेंदबाजी में मेरे ख्याल से 10 के करीब वाइड दिए। तो ये, ये भी यहाँ पे जो रन बना बढ़े हैं और बने हैं 84 रन, उसमें ये वाइड का भी बड़ा योगदान रहा है। अब देखना पड़ेगा कि यहाँ पे ध्रुवांश इलेवन के जो गेंदबाज है वो कितने वाइड फेंकते हैं, वो भी आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन महाकाल ने 10 के करीब यहाँ पे वाइड फेंकी और निश्चित रूप से अगर 10 वाइड की बात की जाए तो ये 2 ओवर के करीब हो जाती है, तो 2 ओवर उन्होंने ज्यादा फेंकी है और वही उनको यहाँ पे ये खामियाजा भुगतना पड़ा है। 84 रन यहाँ पे ध्रुवांश इलेवन ने बनाए और 85 रन का लक्ष्य दिया है। थोड़ी सी मिसफील्ड में भी उन्होंने रन दिए, अगर वो थोड़ी से रन बचा लेते तो यहाँ पे थोड़ा सा रनों का जो पहाड़ है वो थोड़ा सा छोटा होता। ऋत्विक जो कि बार बार यहाँ पे डॉट गेंद डालते हुए, पहली गेंद जरूर से हल्का सा कट जरूर लगा था, लेकिन उसके बाद दो गेंद नेट टू नेट उन्होंने डॉट डाली है, तो बिल यहाँ पे पूरी तरह से बल्लेबाज पे दबाव बना हुआ। और इस बार फिर से गेंद हवा में और यहाँ पे गलती कर दी, गलती कर दी यहाँ पे जो बर्थडे बॉय थे जेडी, उनको यहाँ पे मौका दिया। जेडी जो कि सेमीफाइनल में काफी बढ़िया खेले थे, तो यहाँ से ये कैच इस बार दिशा से भटके, एम्पायर ने कोई गलती नहीं की और नतीजा वाइड करा दी और अतिरिक्त रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ अब जा पहुंचेगा 8 रन। तो यहाँ पे बात चल रही थी जेडी की, जो कि बर्थडे बॉय है और उन्होंने सेमीफाइनल में काफी बढ़िया बल्लेबाजी की थी, तो उनका विकेट यहाँ पे अहम रहता है, लेकिन उनको एक चांस जरूर दिया है, तो देखते हैं कि उस चांस का वो कितना लाभ उठा पाते हैं। उसी बीच काफी बढ़िया गेंद, यहाँ पे जो वाइडेस्ट ऑफ जो गेंद होती है उसको खेलना इतना आसान नहीं होता है और यहाँ पे इस पिच पे मैंने उस गेंद को कारगर होते हुए देखा है। तो ज्यादा से ज्यादा गेंदबाज यहाँ पे वाइडेस्ट ऑफ गेंदबाजी करने को पसंद करते हैं, क्योंकि इसमें रन बनाना इतना आसान नहीं है। अगर दिशा से भटकते हैं, लेग साइड पे डालते हैं तो रन बनते हैं। और इसी बीच फिर से वही गेंद वाइडेस्ट ऑफ और नतीजा कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। तो 2 ओवर की समाप्ति हो चुकी है और 2 ओवर की समाप्ति पे स्कोर बना है सिर्फ 8 रन, यानी कि 4 की औसत से। अगर रनों की तुलना में बात की जाए तो पहली 2 ओवर में 32 रन यानी कि 16 की औसत से ध्रुवांश इलेवन ने रन बनाए थे। और यहाँ पे अगर महा-, महाकाल की बात की जाए तो उन्होंने 2 ओवर में सिर्फ 8 रन बनाए, यानी कि 4 की औसत से रन बन रहे हैं, तो काफी पिछड़ चुकी है यहां से। अगर ये, ये मैच महाकाल को अगर जीतना है तो यहां से ये इक्के दुक्के वाली बात नहीं चलेगी, यहां से चौके और छक्के वाली बारिश करनी पड़ेगी, नहीं तो निश्चित रूप से यहाँ पे धीरे-धीरे महाकाल की टीम पिछड़ जाएगी और जो वो चमचमाती ट्रॉफी है वो हाथ से निकल जाएगी।
જરા મોનાકો લાગશે ને ગેંદબાજી.
હમ મોનાક લાગે.
કોણ બીજો? બીજો કોણ બોલે?
अब दूसरी सॉरी तीसरी ओवर की ज़िम्मेदारी फिर से लेके आए हैं प्रतीक। इस बार लेग स्टंप पे पहले से ही जगह बना ली थी और लेग स्टंप पे खेल दिया है और नतीजा चार रन।
હાલો. કાંઈ બાકી બાકી હજી તો છ ઓવર બાકી. વાર લાગે. સારું આટલું પૂછીને મૂકી જ દે બહુ ટાઈમ નહીં કરે. ત્યારે આવે મારે શાંતિ. બસ ભાઈ ગમે તે કે એ રીતે બહુ શાંતિ હે. કોઈ ટાઈમ નહીં. બાર વાગે જાય બે વાગે જાય કોઈ દાડે મગજમારી નહીં. આ પૂછ્યું ખબર કે? એમ ઉપર હોય ને એટલે નીચે તારું માર દે ને ઉપર ચાવી લઈ જાય બંધ કરી દે. એટલે એટલે પછી મારે કોઈને પછી કોઈને ફોન મારો એટલે ચાવી આપે તારું ખોલીને ઘેરમાં ગઈને કપડાં બદલીને સુઈ જવાનું.
तो यहाँ पे थोड़ी सी रनों की गति बढ़ाते हुए जेडी एक चौका लगाने में ज़रूर कामयाब हुए हैं। तो यहाँ से एक जीवनदान ज़रूर मिला था, उसका पूरा लाभ उठाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। प्रतीक जो कि काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की है, अब तक उन्होंने अपनी गेंदबाजी में नौ रन दिए हैं और एक महत्वपूर्ण विकेट चटकाया ज़रूर है। फिर से लेग स्टंप पे खेलने की कोशिश, लेकिन इस बार झड़ में डाली हुई गेंद और बैट का हल्का सा बाहरी किनारा और फॉलो थ्रू में खुद फील्डिंग करते तब तक एक रन चुरा लिया। इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ तेरह रन। तो धीरे धीरे यहाँ पे से गत, रनों की गति बढ़ाने की कोशिश ज़रूर की गई है।
હું કઈ? હા. હા ઓકે.
यहाँ पे महाकाल को काफ़ी प्रोत्साहित किया जा रहा है। महाकाल टीम अगर यहाँ से जीतती है तो केवल विवेक और करण की तरफ़ से उन्हें
દો હજાર કે.
हज़ार रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा।
તારા પપ્પાએ આવું એક હજાર લખતા શીખવેલું કે હારો.
काफ़ी बढ़िया गेंद, फिर से वही कहानी डॉट गेंद वाली। तो यहाँ से जितने ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे गेंदबाज डॉट गेंद निकालने की कोशिश करेंगे, लेकिन बल्लेबाज को यहाँ से चौके और छक्के वाली बारिश ज़रूर करनी पड़ेगी, क्योंकि काफ़ी बढ़िया टारगेट दिया है। अभी भी जीत के लिए मेरे ख्याल से 33 गेंदों में बहत्तर रन 72 रनों की ज़रूरत है। फिर से यहाँ थोड़ी सी दिशा से भटके और नतीजा एक्स्ट्रा के रूप में और एक रन जुड़ जाएगा स्कोर बोर्ड में और स्कोर बोर्ड पहुँच जाएगा चौदह पे। अगर महाकाल को अगर ये मैच जीतना है तो अब 33 गेंदों में इकहत्तर रन 71 रन बनाने हैं, बन सकते हैं। और यहाँ पे पूरी तरह से चकमा खाते हुए, लेकिन बैट का बाहरी किनारा ज़रूर लगा है, एक रन लेने में ज़रूर कामयाब रहेंगे। गेंद को समझ नहीं पाए, लेकिन कामयाब रहे एक रन चुराने में और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुँचा है पंद्रह रन।
અહીં લખ દે અહીં લખી દે લખી જા લખી જા તો બોલ્યા કરા.
हम्म। फिर से काफी बढ़िया गेंद प्रतीक के द्वारा और एक डॉट गेंद। तो यहाँ महाकाल के गेंदबाज है, सॉरी बल्लेबाज है, उनके बल्ले पे गेंद आ नहीं रही और नतीजा बिंदी गेंद ज्यादा बढ़ रही है और ये उनके लिए खतरे की घंटी है। तो ये खतरे की घंटी से संभल जाना चाहिए। कप्तान है अमित पटेल है और उनको ये उनको समझाना चाहिए कि ये डॉट गेंद जितनी निकाल, और इसी बीच यहाँ पे रनों की गति बढ़ाने की कोशिश में गेंद हवा में पहुंचा रहे और बढ़िया कैच और
જે બી આવશે
जेडी को चलता किया। सेमीफाइनल के मैन ऑफ द मैच यानी कि हीरो को यहां से चलता किया। तो थोड़ी सी पारी लड़खड़ाती हुई।
વિક્રમ લારા.
प्रतीक जो कि फाइनल के कामयाब गेंदबाज, दो ओवर में बारह रन देके दो विकेट उन्होंने चटकाई, यानी कि तीन ओवर की समाप्ति हो चुकी है और तीन ओवर की समाप्ति पे स्कोर हुआ है सिर्फ पंद्रह रन और दो विकेट, महत्वपूर्ण विकेट यहाँ पे चटक चुके हैं। स्नेहल जो कि काफी अच्छे बल्लेबाज है वो भी पेविलियन में पहुंच चुके हैं और सेमीफाइनल के हीरो जेडी वो भी यहाँ पे कुछ खास नहीं कर पाए और पहुंच चुके हैं।
ચાર ઓવર પછી બોલજો.
હા નહીં તો હમણાં એવું ઠોકી લાખીએ અમારે તો કંઈ નહીં.
સ્ટ્રાઇક પર સંજય.
આપ્યા કે પેલું આવું? હા એક હજાર એકસો અગિયાર.
बराबर। अब चौथी ओवर की जिम्मेदारी लेके आए हैं ऋत्विक। काफी अच्छी गेंदबाजी की है, एक ओवर में सिर्फ तीन रन दिए हैं, विकेट चटकाने में कामयाब नहीं हुए हैं, लेकिन रनों की गति जरूर रोकी है। और इस बार फिर से लेग स्टंप पे खेलने की कोशिश, गेंद चली गई स्टंप के ऊपर से, एम्पायर पे कोई प्रभाव नहीं, नतीजा बिंदी गेंद। तो बार बार वो खतरे वाली घंटी यहाँ पे बजती हुई बिंदी गेंद वाली। तो यहाँ से अगर रनों की गति नहीं बढ़ती है तो निश्चित रूप से यहाँ पे महाकाल धीरे धीरे मैच से पिछड़ जाएगी। और उसी बीच काफी बढ़िया गेंद, वाइड इज ऑफ गेंद है, तो वाइड इज ऑफ गेंद फिर से यहाँ पे कारगर होती हुई साबित हुई और नतीजा फिर से एक और बिंदी गेंद। अगर दोनों टीम की तुलनात्मक बात की जाए तो दोनों टीम के बल्लेबाज काफी अच्छा शॉट, पॉइंट की दिशा में खिला हुआ शॉट, एक रन और यहाँ पे रन आउट, बड़ी गलती कर दी।
વીરેન્દ્ર આઉટ.
प्रतीक, प्रतीक ड्रॉ आई काफी बढ़िया फील्डिंग प्रतीक के द्वारा। प्रतीक यहाँ पे इस मैच में मेरे ख्याल से हीरो रहेंगे क्योंकि उन्होंने काफी बढ़िया गेंदबाजी भी की और दो विकेट, महत्वपूर्ण विकेट चटकाए और एक रनआउट किया है। तो यहाँ पे इस FIINAL MATCH के मेरे ख्याल से हीरो रहेंगे। काफी बढ़िया परफॉर्मेंस देते हुए प्रतीक। रन बन नहीं रहे थे तो रन बनाने की कोशिश में जो दबाव बना हुआ था वो दबाव में आ गए और नतीजा रनआउट होकर वापस पहल में पहुंच चुके हैं। अब उनका स्थान लेने के लिए जा रहे हैं कमलेश लालू। अब पूरी जिम्मेदारी लालू और संजय के ऊपर। संजय जो कि नौ गेंदों में तीन रन बना के अभी भी क्रीज पे मौजूद। और इस बार काफी बढ़िया शॉट।
કમલેશ લાલુ જ માર્યો. સંજય કે
કમલેશ કમલેશ.
આમાં આમાં સેટ નહીં થયેલો એટલે એની ભૂલ નથી। कमलेश ने आते ही अपना अंदाज दिखा दिया है। अगर अंदाज ऐसा है तो आगाज कैसा रहेगा वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन आते ही पहली गेंद पे ऋत्विक को पारी का पहला छक्का लगाते हुए, अब ऋत्विक हल्के हल्के बाग से आगे बढ़ते हुए, अब फिर से काफी बढ़िया गेंद, काफी बढ़िया गेंद, लेकिन कमलेश की यहां पे तारीफ करनी पड़ेगी। आते ही पहली गेंद पे छक्का जड़ दिया और उन्होंने अपना खेलने का अंदाज बता दिया है कि वो इसी प्रकार आक्रामक रूप से खेलेंगे। लेकिन देखते हैं कि वो अपनी पारी कहां तक ले जाते हैं, वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इस बार फिर से वही गलती दोहराते हुए इंडी गेंद। तो ऋत्विक की यहाँ पे ओवर समाप्ति हो चुकी है, यानी कि चार ओवर की समाप्ति हो चुकी है और चार ओवर की समाप्ति पे स्कोर हुआ है इक्कीस रन। तो यहां से ये गेंद बदली जाएगी, नई गेंद दी जाएगी।
હા
ध्रुवांश इलेवन के लिए यहाँ पे
હા, કઈ બધું બધું કેમ?
ध्रुवांश इलेवन के भी लिए भी यहाँ से इनाम की यहाँ पे घोषणा हो चुकी है। ध्रुवांश इलेवन यहाँ से विजेता ब-, होती है तो पालीबेन भिखूभाई राज मोना की दादी की तरफ से एक हजार एक सौ ग्यारह रुपये का नकद पुरस्कार जीतने पे उनको मिलेगा। तो बहुत बहुत बधाई हो आपको।
बस आंटी। तो फिर से मैदान की ओर चलते हैं। ड्रिंक्स ब्रेक यानी कि स्ट्रेटेजिक टाइम आउट खत्म हो चुका है। दोनों टीमों ने अभी अपनी अपनी रणनीतियां स्ट्रेटेजी बना ली है, तो देखना पड़ेगा कि यहां से किस प्रकार की स्ट्रेटेजी और किसकी स्ट्रेटेजी कामयाब रहती है, वो आने वाला वक्त बताएगा। उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा चार ओवर का। और ये पांचवी ओवर की पहली गेंद पे एक रन चुराने में कामयाब और इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है 22। जब ड्रिंक्स ब्रेक हुआ था, चार ओवर समाप्त हुई थी, तो ध्रुवांश इलेवन ने चार ओवर की समाप्ति पे 54 रन यहाँ पे बना लिया था एक विकेट के नुकसान पे। तो यहाँ पे थोड़ी सी महाकाल पिछड़ती हुई, लेकिन यहाँ से भी मैच जीता जा सकता है, लेकिन उसके लिए चौके और छक्के वाली उनको बारिश करनी पड़ेगी और वो दम उनके बल्लेबाजों में है। कमलेश है, फिर से लंबी हिट लगाने की कोशिश, लेकिन इस बार फिर से नाकामयाब। तो यहाँ पे अगर दोनों टीम के बोथ साइड अगर बल्लेबाजी की बात की जाए तो ध्रुवांश इलेवन के बल्लेबाजों ने डॉट इतनी गेंद नहीं की थी, लेकिन जो महाकाल के बल्लेबाज हैं उन्होंने डॉट काफी की है, तो वही खामियाजा उनको रनों के जो गति है उससे रोक कर भुगतना पड़ रहा है। और इस बार फिर से यहाँ पे तो पूरी एक सटीक लाइन है, लाइन और लेंथ है उनके पास। ध्रुवांश इलेवन के जो गेंदबाज है उनके पास एक सटीक लाइन है और दिशा से बिल्कुल भटकते नहीं है, और इसी का प्रमाण यहाँ पे दिखाते हुए वो अब गेंदबाज के रूप में आए हैं मोनाक। काफी अच्छी गेंदबाजी के लिए वो भी जाने जाते हैं, लीडर बोर्ड पे काफी ऊपर अभी भी बने हुए हैं। और इसी बीच काफी बढ़िया गेंद, जड़ में डाली हुई गेंद, कमलेश कुछ समझे उससे पहले ही फॉलो थ्रू में मोनाक ने उसे फील्ड किया। नतीजा फिर से एक और बिंदी गेंद।
તો બોલી હું ભૂલી જાય.
हम्म।
અમા હારો કઈ થોડો થોડો લખજો. એમ નહીં. કાલે એમ
काफी बढ़िया गेंद मोना के द्वारा, काफी बढ़िया गेंद, फिर से एक और बिंदी गेंद।
ચાર ચાર બધા ડોટ ને એક જ રન આવ્યો.
એક જ આવ્યો એક જ આવ્યો.
पहली गेंद पे एक रन बना था, लेकिन उसके बाद की जो चार गेंद थी वो डॉट गेंद निकाली और यही कहानी बार-बार यहाँ पे महाकाल इलेवन के जो बल्लेबाज है वो दोहरा रहे हैं। नतीजा जो रनों की गति है वो रुकी हुई है और आगे बढ़ने का नाम ही नहीं ले रही है। उसी बीच यहाँ पे आखिरी गेंद पे एक रन चुराने में कामयाब।
બોલ માં યાર. હા ઓકે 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 એ તો ટીમને જ મળે ને. અમે એમ બી.
ध्रुवांश इलेवन के लिए यहाँ पे फिर से इनाम की यहाँ पे एक नई जाहिरात आ चुकी है। ध्रुवांश इलेवन अगर यहाँ से विजेता होती है तो ऑनर मितेश भाई की ओर से पांच हजार एक रुपये का नकद पुरस्कार टीम को भेंट किया जाएगा। यानी कि एक पांच हजार एक का नकद पुरस्कार पूरी टीम को मिलेगा। तो देखते हैं वो यहाँ से जो इनाम हो- की घोषणा हो चुकी है वो इनाम के वो हकदार होते हैं या वो नहीं, वो आने वाली तीन ओवर में हमें पता चल जाएगा और उसके लिए हमें ये तीन ओवर का इंतजार करना पड़ेगा।
કેટલા થયા? પાંચ ઓવર?
पांच ओवर की समाप्ति हो चुकी है और पांच ओवर की समाप्ति पे स्कोर हुआ है तेईस रन तीन विकेट के नुकसान पे। तो अभी भी जीत के लिए अठारह गेंदों में बासठ रन का लक्ष्य यहाँ पे अभी भी पार करना बाकी है। तो काफी बढ़िया बीस के और के ऊपर से के स्ट्राइक रेट से यहाँ पे रन बनाने पड़ेंगे। तो देखना पड़ेगा कि यहाँ से कितने रन बटोर पाते हैं। पहले से ही हम मेरे ख्याल से सफरिंग कर चुके थे और नतीजा एम्पायर पे वाइड के लिए दबाव जरूर बना था, लेकिन हमारे एम्पायर काफी चौकन्ने और उनके पर कोई प्रभाव नहीं। नतीजा बिंदी गेंद। फिर से काफी बढ़िया गेंद, इस बार गेंद थोड़ी सी हल्की सी नीचे रही, लेकिन यहाँ पे मैंने जो बात बताई थी वो बात यहाँ पे पूरी तरह से यहाँ पे जो गेंदबाज है उसके, उसके ऊपर अमल कर रहे हैं ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि जो वाइड इस ऑफ जो गेंद है वो कारगर साबित हो रहे हैं और वही करते हुए मोनाक ने भी ज्यादातर गेंद और सिर्फ दो रन दिए। और अब जो गेंदबाज आए हैं व्रज, वही करते हुए
બોલ નહીં દેખાય લો.
काफी अरसे के बाद चौका लगता हुआ।
ये छठी ओवर का खेल जारी है और छठी ओवर की यहाँ पे तीन गेंद हो चुकी है और स्कोर बोर्ड पे स्कोर लग चुका है सत्ताईस रन। और यहाँ पे जो रनों की गति है वो थोड़ी सी आगे बढ़ी जरूर है, लेकिन इतने से काम चलने वाला नहीं, हर गेंद पे प्रहार करना पड़ेगा। अगर इस प्रकार की डॉट गेंद, बिंडी गेंद रहती है तो मुश्किल महा के लिए के लिए जरूर हो सकती है। यहाँ से जो चमचमाटी चैंपियन की जो ट्रॉफी है उससे थोड़ी सी पिछड़ सकती है, लेकिन यहाँ पे फाइनल में आना भी बहुत बड़ी बात होती है। और जो दोनों टीम फाइनल खेल रही है उनके लिए जो भी चैंपियन बनता है और जो भी रनर्स अप होता है, दोनों के लिए बहुत बड़ी बात रहेगी, बहुत बड़ी उपलब्धि रहेगी। लेकिन इस बार थोड़ी सी दिशा से भटके अतिरिक्त रन के साथ एक रन और मिलेगा। इस अतिरिक्त रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है अट्ठाईस रन। हमारे ऊपर बैठे हुए कैमरामैन काफी धीरज के साथ अपने जो पूरी जिम्मेदारी उमेश पटेल निभा रहे हैं, उनका हम धन्यवाद करते हैं। उसका पूरी तरह से यहाँ पे ऑनलाइन और ऑफलाइन स्कोरर साथ निभा रहे हैं। उसी बीच यहाँ पे गेंद हवा में और व्रज को यहाँ पे सफलता मिलती हुई और एक विकेट का पतन। चौथी की विकेट का यहाँ पे पतन हो चुका है। ये छठी ओवर का खेल जारी है। काफी बढ़िया शॉट और आते ही पहली गेंद पे यहाँ पे प्रहार करते हुए वैभव।
બે કઈ ઘટે હવે?
હે?
બે કઈ ઘટે?
કઈ કઈ આવી દેખો.
કંઠ, નિશિન, પૂજા, રિયા, ખેડૂત, મહાકાલ, ધ્રુવાંશ, રોનક ને
જો મહાકાલ જો કન કંઠી ઇલેવન આવી ગઈ.
હા
હે?
હા કે આવી ગઈ પૂજા આવી ગઈ, પૂજા આવી ગઈ.
નિશિત આવી ગઈ. પૂંજા આવી ગઈ.
ખેડૂત બી આવી ગઈ.
જેસિકા.
જેસિકા હા. બીજી?
થઈ ગઈ છો ગણી લો.
આઠ નવ થઈ.
ત્યાંની નવ. મહાકાલ.
હમ હમ હમ.
પહેલી તો પછી પૂંજા સંદરી રોનક ખેડૂત.
કેટલા થયા? કેટલા થયા? ઓવર ફોર્ટી બાકી છે.
પડી ગયા પડી ગયા.
छह ओवर की समाप्ति हो चुकी है। छह ओवर की समाप्ति पे स्कोर हुआ है थर्टी फोर, यानी कि अभी भी बारह गेंदों में इक्यावन रनों की जरूरत है। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से अब पच्चीस की औसत से के ज्यादा रन बनाने पड़ेंगे, यानी कि हर गेंद पे चौका या छक्का लगना जरूरी है। काफी अच्छा शॉट, गेंदबाज के सर के ऊपर से सीधा स्ट्रेट ड्राइव खेला हुआ शॉट, एक रन जरूर मिलेगा। इस एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुंचा है thirty five, loss of four wicket. अभी भी बची हुई शेष ग्यारह गेंदें बाकी है, लेकिन यहाँ पे बहुत लंबी मंजिल हो चुकी है, तो महाकाल यहाँ से धीरे-धीरे फाइनल की रेस से थोड़ी सी पिछड़ती हुई। इस बार लेग स्टंप पे खेलने की कोशिश, लेकिन गेंद सीधी पैरों से टकराई, नतीजा फिर एक और बिंदी गेंद।
કેટલા થયા?
તે જ જોવાનું હવે. તમે પેલું લખી રહ્યા કે તે
હે દસ બોલ બાકી. દસ બોલ ને પચાસ રન. બીજી કઈ રહી ગઈ આપણી? લખી દી. રોનક, ધ્રુવાંશ, મહાકાલ, ખેડૂત, રિયા, પૂંજા, નિશિત ને કંઠ.
એક આવ્યો ને ભાઈ?
કંઠ લખેલી? કંઠ કંઠી કે?
હે ભાઈ એક આવ્યો ને?
હા દે એ કંઠી તે જ કંઠ.
એક આવ્યો ને?
ચાલ ની
એક આવ્યો ને?
રહી કઈ ગઈ?
પેલું ખોલી દે.
હા ખોલ ખોલ.
જોઈ લો. ગણી લો.
ધ્રુવાંશ, રિયા, કંઠી, નિશિત, જેસિકા એવું આવી ગઈ.
ધ્રુવાંશ બાકી.
ધ્રુવાંશ લખલી આલી.
તો કઈ બાકી છે? તમે ગણતરીમાં ભૂલ પહેલેથી લખો. એક માટે મોરિયા.
એક બે ત્રણ. હા મોરી આવી ગયા.
બસ ભાઈ યાદ કરી લીધું.
હા યાર એ જ તો કામ, એ જ તો કામ છે. મોના કે
सातवीं ओवर की जिम्मेदारी पूरी तरह से निभाते हुए मोनाक अब तक सिर्फ दो ओवर में उन्होंने सात रन दिए, तो काफी बढ़िया गेंदबाजी यहाँ पे मोनाक के द्वारा। ध्रुवांश पहले से ही यहाँ से जब से टूर्नामेंट शुरू हुए वहां से थ्रू आउट काफी बढ़िया क्रिकेट खेली है और फाइनल में पहुंची और फाइनल में भी उनका बढ़िया प्रदर्शन रहा। अब जीत के पूरी तरह से करीब, यानी कि अगर कहूंगा कि मैच जीत लिया है तो भी गलत नहीं होगा, क्योंकि अभी भी छह गेंदों में छियालीस रन की
કેટલા આવ્યા અમે ચાર આવ્યા.
छह गेंदों में छियालीस रन, यानी कि यही नामुमकिन सा स्कोर है। तो यहाँ से निश्चित रूप से ध्रुवांश इलेवन चैंपियन ट्रॉफी की ओर आगे बढ़ती हुई, और ध्रुवांश इलेवन अगर जीतती है तो पालीबेन भिखुभाई राज मोना की दादी की तरफ से 1111 का नकद पुरस्कार मिलेगा और ऑनर मितेश भाई की ओर से टीम को 501 रुपये का नकद पुरस्कार मिलेगा। मेरे ख्याल से ये पाँच हजार एक, पाँच हजार एक का नकद पुरस्कार मिलेगा। तो निश्चित रूप से यहाँ से मेरे ख्याल से वो नकद पुरस्कार ध्रुवांश इलेवन ने हासिल कर लिया है, उनकी टीम ने हासिल कर लिया है। अब महेश मेरे ख्याल से इस मैच में औपचारिकता बाकी रह गई है, ओवर खत्म करने का इंतजार है यहाँ पे अब। लेकिन यहाँ पे जो Golwad champions league season two का जो आयोजन हुआ था, बढ़िया आयोजन किया गया था नेहल पटेल, जયેશ पटेल, प्रीतेश पटेल और हितेश वैष्णव के द्वारा, उनका बखूबी साथ निभाया। दस दस टीम के जो ऑनर है, उन्होंने जो ऑनर थे वो Kanthi eleven, Nishit eleven, Pooja scenting, Riya challenger, Khedut agro, Mahakal eleven, Dhruvansh eleven, Raunak decoration, Jessica eleven, Maurya eleven, ये सभी दस टीम के जो ऑनर्स है उन्होंने उनका बखूबी साथ निभाया और साथ निभाए YouTube के लाइव करने में Bhavesh भाई पटेल, जो PR SPORTS LIVE के नाम से मशहूर है, उन्होंने बढ़िया YouTube लाइव यहाँ पे दिखाया। जो दर्शक यहाँ पे नहीं आ सकते थे उनको लाइव घर पे के मैच का मजा उन्होंने वहाँ उसका लुत्फ उठाया। उसका यहाँ पे लाइव जो नहीं देख रहे थे बढ़िया वहाँ पे उन्होंने लाभ लिया। उसके साथ उनका ये जो टूर्नामेंट सक्सेस हुआ उनमें स्कोरर का भी बढ़िया योगदान रहा है। ऑनलाइन स्कोरर है मीत पटेल और ऑफलाइन स्कोरर है क्रिस पटेल। लेकिन जहाँ मैं तारीफ करना चाहूंगा, जो यहाँ पे जो विकेट बनाई है, काफी बढ़िया ग्राउंड में मेहनत की गई है और विकेट बनाई है, और विकेट बनाने में जो अहम योगदान रहा है वो अनिल भाई मास्टर, अल्पेश भाई, हितेश भाई, जितेश भाई, प्रीतेश, व्रज वैष्णव, क्रिस अमित, बढ़िया उन्होंने यहाँ पे ये विकेट बनाई थी। दोनों साइड पे गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों के लिए वो सूट करती। अगर बल्लेबाज अच्छा है तो वो रन बटोर सकता था और गेंदबाज अच्छा है तो वो विकेट चटकाने में कामयाब रहते थे। तो दोनों को यहाँ पे सूट करती हुई, ऐसा नहीं है कि बल्लेबाज को ही वो एक विकेट सूट करती है और गेंदबाज के लिए यहाँ पे कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है। दोनों साइड, बोथ साइड यहाँ पे ये विकेट मददगार हुई है। तो ये विकेट तैयार करने वाले सभी और ये आयोजन में जिन जिन ने यहाँ पे सहयोग दिया है, और यहाँ पे ध्रुवांश इलेवन ने ये मैच जीत लिया, यानी कि ये चैंपियंस बन चुके हैं। तो कॉन्ग्रेचुलेसन ध्रुवांश इलेवन के कप्तान और ऑनर्स और सभी टीम के और उनके चाहने वालों को बहुत बढ़िया बधाई।